हेलो प्रेंड कैसे हो आप सभी राधी राधी हर तालिका तीज का ब्रत स्वागन में लाएं अखंड सो वहागी की प्राप्ती के लिए ब्रत रखती हैं यह ब्रत बहुत ही कठिन माना जाता है आईए जानते हैं इस साल कब रखा जाएगा हर तालिका तीज का ब्रत साती जाने महत्व और पूजा बिधी हर तालिका तीज का ब्रत भद्रापद माक्स की सुकुलपक्च की तितिया तिति के दिन रखा जाता है इस ब्रत सुहागन मेलाएं अखंड सौबाग की प्राप्ती के लिए रखती हैं इस दिन माता पारवती और भगवान सिव की पूजा अरचना की जाती है यह ब्रत बहुती कठिन होता है क्योंकि यह निर्जला रखा जाता है यह ब्रत खास तर पर राजस्तान उत्तर प्रदेश मद्देश बिहार और जहरखंड में रखा जाता है आईए जानते हैं इस साल हर तालिका तीज का फर्व कब मनाया जाएगा और इसका पौराणिक महत्व क्या है हर तालिका तीज का बरत कब इस साल रखा जाएगा इस साल हर तालिका तीज का बरत 6 सितंबर को रखा जाएगा तिर्थिया तिति का आरंब 5 सितंबर की दुपेर में 12 बज कर 22 मिट पर होगा और अगले यानि 6 सितंबर को सुबह 3 बज कर 1 मिनट तक रहेगी तिर्थिया तिति उद्याकाल में 6 सितंबर को रहेगी ऐसे में हर तालिका तीज का ब्रत 6 सितंबर को रखा जाएगा हर ताल का तीज ब्रत पूजा बिदी हर ताल का तीज के दिन सुबह इशनान अदी के बाद भगवान सिब माता पारवती और गड़ेश जी की मिट्टी से प्रत्मा बनाएं इसके बाद सबसे पहले भगवान गड़ेश की पूजा करें उन्हें तिलक लगाएं और दूरवा अर्पित करें फिर भगवान सिब को बेल पत्र और माता पारवती को स्रंगार का सामान अर्पित करें इसके बाद सभी को बस्त्रयादी अर्पित करें और इसके बाद हर ताल का तीज ब्रत कथा कार पाट करें अंत में सबसे पहले गड़ची की आर्थी करें और फिर भगवान सिव और माता पारवती की आर्थी करें इसके बाद सभी को पिरसाथ दें हर ताल का तीज का महत्व बहुती खास माना जाता है इस बरत को सोहागन महलाएं सोभाग की प्राप्ति के लिए रखती हैं और मिट्टी की भगवान सिव और माता पारवती की प्रत्मा बना कर कठोर तप करती हैं इस ब्रत में पानी नहीं पिया जाता है साथ ही रात्री में जाग कर भगवान सिव और माता पारवती का जागरन किया जाता है तो फ्रेंड ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर पताएं वीडियो को जादा सी जादा लोगों शेयर कर दें चैनल पर पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने धन्यवाद